वेल दोस्तों मोहन के साथ बहुती गलत हो रहा है और उसे अपनी घर में साफ सफाई ये सब करनी पड़ रही है तो मोहन आया तो इसलिए था ताकि वो अपनी मा की दवाईयों को वापस लेके जा सके लेकिन एन मौके पर दामनी वहाँ आ जाती है और इस चक्कर में मोहन को इस घर में दामनी का नौकर बनके रहना पड़ेगा लेकिन अभी मोहन के लिए सबसे जरूरी है उसकी मा के लिए दवाई और इसलिए मोहन जो वो दामनी की बात मान लेता है उसका नौकर बनने के लिए वहीं वापस घर जाने के बाद मोहन ये बात राधा को नहीं बताता और क्याता है कि हा मैं नौकरी पर जा जा रहूँ, कहा जा रहूँ ये नहीं बताता, जिससे राधा बिल्कुल भी satisfied नहीं होती, और फिर पूरे दिन राधा ये ही सोचती रहती है कि आखिर मोहन के साथ हुआ क्या है, वहीं दामणी मोहन से अपने घर में साफसवाई करने को बोलती है जिसके लिए मोहन मजे मजे में काम करता है और हलका फुलका दामनी को छेड़ भी देता है लेगिन मोहन अपने मेन मकसद को नहीं भूला वो दामनी को सबक जरू सिकाएगा और दामनी से अपना सब कुछ छीन लेगा तो आगे दिखना काफी जादे इंटरेस्टिं भूनी वाले